Hello everyone, welcome to RoopaRandev's smart art. सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है और सबका फेवरेट अचार, और ये है galgal ka achar. Galgal, adrak और Hari Mirch ka achar, वो भी बिना ऑयल के। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं galgal का बिना तेल का अचार। galgal या हिमाचली नींबू का अचार बनाने के लिए हमने ली है galgal, जो कि एक किलो है, और इसी के साथ है हरी मिर्ची, जिसे हमने अच्छे से इसके डंठल हटाकर सन ड्राई किया है और सेंटर में से कट लगा दिया है। और नेक्स्ट है हमारे पास adrak, और जो adrak हमने लिया है इसे भी प्रॉपर साइज में कट कर लिया है और सन ड्राई किया है। अब मसालों में बहुत थोड़ा सा सामान है, और ये है मेथी दाना जो कि एक टेबलस्पून है। इसी के साथ रेड चिली पाउडर दो टेबलस्पून और सॉल्ट है हमारे पास चार टेबलस्पून और एक टीस्पून है हमारे पास हींग और आधा टीस्पून है ब्लैक सॉल्ट, काला नमक है। और जो galgal हमने ली है इसे चॉप करने से पहले हमने इसे अच्छे से वॉश करके प्रॉपरली ड्राई कर लेना है और अब हम इसे प्रॉपर स्लाइसेस में कट कर लेंगे। galgal को हमने अच्छे से चॉप कर लिया है। अब हम मेथी दाना को ड्राई रोस्ट करना है हमने। इसके लिए बिल्कुल धीमी आंच पर हमने इसे हल्का सा भूनना है। ड्राई रोस्ट होते ही इसका कलर चेंज हो गया है और अब हमने इसे दरदरा पीस लेना है, जिसके लिए पहले हमें इसे ठंडा करना पड़ेगा। मेथी दाना को हमने दरदरा पीस लिया है। अब बारी है इसे मिक्स करने की, और उसके लिए सबसे पहले galgal, नेक्स्ट है adrak और नेक्स्ट है Hari Mirch. सो, adrak और Hari Mirch हमने 250 और 250 ग्राम दोनों अलग-अलग ली हैं। अब बारी है मसालों की, जिसमें सबसे पहले है नमक, और ये चार टेबलस्पून है। नमक डालने के साथ ही नेक्स्ट है हमारे पास मेथी दाना, जो हमने अच्छे से दरदरा पीस लिया था। और नेक्स्ट है ब्लैक सॉल्ट, जो हमने हाफ टी स्पून लिया था। एक टीस्पून थी हींग, हींग पाउडर है। और नेक्स्ट है रेड चिली, लाल मिर्च पाउडर है। बहुत ही बढ़िया सा कलर बनेगा। और अब हमने इस सारे मसाले को मिक्स कर लेना है।
और बस मिक्स होने के साथ ही अचार हमारा बहुत बढ़िया सा कलर ले आया है। और अब हमने इसे शिफ्ट करना है एक बर्नी के अंदर। और इसके लिए हमने कांच की बर्नी ली है और इसके अंदर हमने अचार को शिफ्ट कर देना है। अचार को हमने कांच की बर्नी के अंदर शिफ्ट कर दिया है और अब हमने इसे तीन से चार दिन के लिए धूप दिखाना है और धूप दिखाने के बाद हम इसे डेली यूज़ में ला सकते हैं। लेकिन ख्याल रहे कि जब भी आप इसे यूज़ करें तो उसके लिए जो आप स्पून यूज़ कर रहे हैं निकालने के लिए वो टोटली ड्राई होना चाहिए और ये अचार पूरे एक साल के लिए बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और यमी टेस्ट बनेगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, share and please subscribe my channel. Thank you.